दोस्तो जब भी हम बात करते हैं स्किन केर की तो हमारे घर में उप्टन और बेसन का नाम सबसे पहले आता है बेसन मारे स्किन के कई तरह की परिशानियों को दूर करता है तो आज मैं आपको बताऊंगी बेसन के 5 ब्यूटी टिप्स पहला गोरा रंग पाने के लिए इसके लिए आपको चाहिए एक चमच बेसन, आदा चमच बादाम पाउडर, आदा चमच दूद और आदा चमच नीवु का रस इसे मिला कर इसका पेश्ट बना लीजिए अब इसे चेहरे पर लगा कर 30 मिनट के लिए छोड़ दीजिए 30 मिनट के बाद चेहरा साधे पानी से धोलीजिए ऐसा सब्ता में दो बार करते रहने से चेहरा साफ होकर निखरने लगता है दूसरा गर्दन, हाथ और पैरों के कालेपन के लिए इसके लिए आप सबसे पहले तीन चमच बेसन लीजिए इसमें एक चोथाई चमच हल्दी पाउडर, एक चमच नीवू का रस और एक चमच दही डालकर बिला लीजिए और इसे चेहरे, गर्दन और हाथ पर इसे लगा लीजिए आगा गंटा इसे लगा रहने दीजिए उसके बाद इसे धोलीजिए इसे सब्दा में कम से कम तीन बार करें, आपको इसका फायदा दिखने लगेगा तीसरे दिप, ड्राई स्किन में निखार लाने के लिए इसके लिए आपको लेना है एक चमच बेसन, आदा चमच दूद की मलाई, आदा चमच नीभू का रज़ और आदा चमच शहर मिला लीजिए अब इस माक्स को अपने चेहरे पर लगा कर 20 मिनट के लिए छोड़ दीजिए और फिर पानी से धोलीजिए इसका इस्तमाल सब्ता में तीन मार करने से चेहरा मुलायन होकर क्लीन दिखने लगता है चौथी टिप है ओले स्किन के लिए एक चमच बेसन लीजिए उसमें आदा चमच चंदन पाउडर आदा चमच दही एक चुटकी हल्दी और एक चमच नीवू का रस मिला कर इसका मिश्रन बना लीजिए अब इस मार्क्स को चेहरे पर लगा कर छोड़ दीजिए और 25 मिनट के बाद गुंगुने पानी से चेहरा धोलीजिए इस सब्ता में एक बार करते रहने से यह स्किन टोन को लाइट करता है और साथ ही साथ संटैन को रिमोग करता है पांच मेटे चेहरे के बाल हटाने के लिए इसके लिए एक चमच पेशन लीजिए इसमें आधा चमच नीवू का रस और थोड़ा सा पानी मिला कर पेश्ट बना लीजिए अब इस पेश्ट को चेहरे पर लगा कर छोड़ दीजिए और लगभग 15 मिनट तक अच्छे तरह सूखने दीजिए इसके बाद पेश्ट को उपर की तरफ रगड़ कर उतार दीजिए और चेहरा धोलीजिए ऐसा सब्दा में दो बर करने से चेहरे के अंचाहे बाद धीरे धीरे कम होनी लगती है